नमस्कार बच्चों, मैं Sanjay Chauhan discovery study circle के यूट्यूब परिवार में आप सबका स्वागत करता हूं। और एक जो दूसरी आज की जो क्लास है वो संविधान की प्रस्तावना की सेकंड क्लास है। आज मैं कोशिश करूंगा बच्चों कि आपको जो कल जो बातें बताई थी मैंने आपको, वो सब बातें हो जाएं। आज कोशिश करूंगा कि आज की क्लास में सारी बातें हो जाए हमारी। कल हमने प्रस्तावना के बारे में चर्चा करी थी कि प्रस्तावना क्या होती है, किसे प्रस्तावना कहते हैं, कहां से हमने प्रस्तावना यानी प्रेमबल लिया है, भाषा कहां से ली है, उसमें जिन जिन शब्दों का प्रयोग हुआ है, जो प्रस्तावना की शब्दावली है, आज की क्लास उस पर आधारित रहेगी। जो प्रस्तावना है वो सबसे पहले किस संविधान में रखी गई, किस विवाद में प्रस्तावना को संविधान का अभिन्न अंग माना गया, किसमें अंग माना गया और किसमें जो है प्रस्तावना का प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना गया। ये तीनों चारों केस हम पढ़ चुके हैं। प्रस्तावना के बारे में किसने क्या कहा ये भी बातें हो चुकी हैं। आज की जो बात है प्रस्तावना के शब्दावली को लेकर है। हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, तो ये बात हमारी हो चुकी थी कि हम भारत के लोग का अर्थ क्या है और हम इसे क्या कहते हैं। हम भारत के लोगों का अर्थ क्या है और कहां से इसको लिया गया। इसका अर्थ है कि हमारी जो संप्रभुता है, भारत की राष्ट्र की जो संप्रभुता है वो अंतिम रूप से जनता में निहित है। कहां निहित है? जनता में। भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब होता है बच्चों संप्रभुता, संप्रभुता। ये बात हमारी हो चुकी थी संप्रभुता तक, ठीक। संप्रभुता, संप्रभुता क्या होती है ये कल की वीडियो में बता रखा है मैंने। संप्रभुता कितने प्रकार की होती है, राज्य के चार अंग कौन कौन से होते हैं, वो सब बातें हमारी हो चुकी थी, ठीक। अच्छा, अब है समाजवादी। कौन सा शब्द? समाजवादी शब्द। एक्चुअल बच्चों तुम्हें पता होगा समाजवादी जो शब्द है, जो समाजवादी शब्द है, ये शब्द सबसे पहले किसकी देन है? समाजवादी, सोशलिस्ट बोलते हैं इसको, सोशलिस्ट, समाजवादी। एक्चुअली दुनिया में कार्ल मार्क्स के आने के बाद, कार्ल मार्क्स की विचारधारा आने के बाद पूंजीवाद और समाजवाद ये दो अवधारणाएं सामने आई।
समाजवाद और मार्क्सवाद की अगर हम बात करें, ध्यान रखना बच्चों, मार्क्सवाद अलग है, समाजवाद अलग है। मार्क्स जो थे, कार्ल मार्क्स जो थे, वो समाजवादी थे, लेकिन जो मार्क्सवाद है वही समाजवाद नहीं है। मार्क्सवाद का एक हिस्सा समाजवादी है, बाकी जो समाजवाद है वो पूरी तरीके से मार्क्सवाद नहीं है। मार्क्सवाद क्रांति की बात करता है, रक्त क्रांति की बात करता है कि क्रांति के माध्यम से हम सिस्टम को बदल सकते हैं, क्रांति के माध्यम से सर्वहारा यानी जो गरीब तबका है, जो निम्न तबका है, जो मजदूर है, श्रमिक है, उनकी सत्ता ला सकते हैं। लेकिन समाजवाद ऐसा नहीं मानता। समाजवाद तो एक ऐसी टोपी है जिसको जो चाहे वो व्यक्ति लगा ले। जैसे समाजवाद की बात करते हैं, लोकतांत्रिक समाजवाद जो कि हमने अपनाया है, फेबियन समाजवाद होता है, फेबियन समाजवाद है आपका, चीनी समाजवाद अलग है, रशियन समाजवाद अलग है। तो समाजवाद तो अलग-अलग चीजें होगी। समाजवादी या समाजवाद का मतलब होता है बच्चों कि संसाधनों का समतामूलक वितरण, यानी समाज में कोई भी वर्ग विशेष अधिकार प्राप्त ना हो, समाज में किसी भी वर्ग के पास विशेष अधिकार ना हो और जो संपत्ति है उस पर सबका बराबर बराबर का अधिकार हो। जानते हो बच्चों, एक जॉन लॉक हुए हैं। कौन हुए? John Locke. इनने संपत्ति का अधिकार को प्राकृतिक अधिकार माना था कि जितनी भी संपत्ति दुनिया में है उस पर सभी लोगों का एक जन्मजात अधिकार है, प्राकृतिक अधिकार है। मार्क्सवाद इसी बात को, ये समाजवाद इसी बात को लेकर चलता है कि जितनी संपत्ति, जो प्रॉपर्टी है, जो संसाधन है, चाहे वो भौतिक संसाधन हो, कृषि के संसाधन हो, व्यापार के संसाधन हो, सरकारी नौकरियां हो, प्राइवेट नौकरी हो, ये सारे संसाधन हैं, इन पर सभी को बराबर का अधिकार है, सबको समान अवसर मिलना चाहिए, ये समाजवाद कहता है। ठीक, हमने अपना समाजवाद जो शामिल किया है वो हमने उन बयालीसवें संशोधन से, बयालीसवें संशोधन से जानते होंगे बच्चों 1976 में शामिल किया है, जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और फखरुद्दीन अली अहमद जो थे भारत के राष्ट्रपति थे। इंदिरा गांधी को क्या आवश्यकता थी समाजवादी शामिल करने की? आप जानते होंगे जुलाई 1969 में, 1969 में इंदिरा गांधी ने 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया। 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया। ये 14 बैंक सरकारी बैंक थे, जिसमें पीएनबी भी था, इलाहाबाद बैंक भी था, सिंडिकेट बैंक था, पंजाब एंड सिंध बैंक था। तो ये 14 बैंक थे बच्चों, ये प्राइवेट बैंक थे। और प्राइवेट बैंक अपनी शाखाएं ग्रामीण क्षेत्रों में और जो अर्ध शहरी क्षेत्र हैं उनमें खोलने को तैयार नहीं थे, कि निजी क्षेत्र काम करता है अधिकतम लाभ के लिए, सरकार काम करती है जन कल्याण के लिए, भले उसमें उसकी हानि ही क्यों ना हो जाए।
सरकार तमाम ऐसी योजनाएं चलाती हैं जिन योजनाओं के माध्यम से सरकार को हानि होती है, क्योंकि सरकार का उद्देश्य जन कल्याण है, कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। तो इसके तहत 14 बैंकों का जब राष्ट्रीयकरण किया, और 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण का मतलब होता है कि इनकी संपत्ति को इंदिरा गांधी सरकार ने खरीद लिया और कहा कि अब ये सरकारी बैंक हो गए, जो पैसा इसका आकलन किया गया ये पैसा एक किस्त अब लो, एक किस्त कुछ समय बाद मिलेगी। कोई बैंक कुछ नहीं कर सका। सोचिए आप, आपकी निजी संपत्ति, आपकी प्राइवेट संपत्ति, आपका मकान, आपका घर, आपका कारोबार, कल को मोदी जी कह दे भाइयों और बहनों कल से आपका मकान हमारा मकान, कल से आपका कारोबार हमारा कारोबार, कैसी बीतेगी आपके ऊपर? बहुत खराब। लेकिन जनता के लिए कितने फायदे की बात है। देखिए आप, जो जनता बैंक में जाने से डरती थी, बैंक में जनता जाने से आज से 10-20 साल पहले डरती थी, आज कोई नहीं डरता। आज जनता इतनी जागरूक है कि एसपी और डीएम साहब तक को सामने ऐसे तर्क देती है जनता कि डीएम एसपी बोल नहीं पाते हैं, बैंक की तो दूर की बात है। तो बैंक में आज हावी रहती है जनता, पहले डरते थे लोग बाग बैंक में जाने से, जो महाजन हैं, जो सूदखोर हैं, उनसे पैसा लेते थे, ठीक ना। अब क्या हुआ, बैंकों की शाखाएं गांव में खुलने लगी। जनता में यह संदेश गया कि बहुत अच्छा हो गया है, आप बैंक इतने बड़े बड़े बैंक आपके गांव में खुलेंगे और आपको लोन देंगे, बहुत सस्ती ब्याज दर पर देंगे और लंबे समय के लिए देंगे और आपसे लेने के लिए भी बहुत हार्ड तरीके नहीं अपनाएंगे, नहीं आपके बच्चों को इस तरह का होगा कि पीढ़ी दर पीढ़ी लोन चल रहे हैं। तो जनता में इंदिरा गांधी की पकड़ मजबूत हुई। विपक्ष को यह बात खली नहीं। विपक्ष ने कहा कि तुम सारी चीजों को राष्ट्रवादी करती जा रही हो, एलआईसी का राष्ट्रीयकरण कर दिया, जीआईसी का राष्ट्रीयकरण कर दिया, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया, इसका मतलब कांग्रेस सरकार क्या है, अब पूर्णतः समाजवादी हो गई है, सारी सत्ताएं अपने हाथ में ले रही है। कि समाजवाद का मतलब होता है कि उत्पादन और संसाधनों का जो स्वामित्व होता है वो सार्वजनिक होता है, और सार्वजनिक मतलब सरकार का होता है, और सरकार मतलब जनता, है ना। तो जन, यानी जनता के माध्यम से सरकार संसाधनों पर नियंत्रण कर रही है, यही समाजवाद है। तो विपक्ष ने आरोप लगाया गांधी, इंदिरा गांधी पर, अब हमारा देश राष्ट्र समाजवादी थोड़ी है जो तुम सब चीज का राष्ट्रीयकरण कर रही हो, बैंक भी राष्ट्रीयकरण कर दिए, ये भी राष्ट्र, क्योंकि उसमें वित्त मंत्री थे मोरारजी देसाई, और मोरारजी देसाई जो थे वो प्रधानमंत्री बनना चाहते थे और इंदिरा गांधी के विरोधी थे, ठीक ना। तो वित्त मंत्री को बुरा लगेगा ही। दूसरी बात, बुरा लगने की बात नहीं थी, बुरा लगने की बात थी सत्ता यानी लोकप्रियता तुम्हारी घट रही है और इंदिरा गांधी की बढ़ रही है। तो समाजवादी होने का आरोप लगा जब कांग्रेस सरकार पर और कांग्रेस पर कि कांग्रेस की विचारधारा तो पहले समाजवादी थी, लेकिन सरकार में कभी भी इस तरह का काम नहीं हुआ। तो इंदिरा गांधी लगे समाजवादी नहीं है ना, लीजिए हो गए समाजवादी।
आप कुछ बोलेंगे? कुछ नहीं बोलेंगे। प्रस्तावना में लिख दिया समाजवादी, यानी संसाधन सरकार के पास आएंगे। सारी प्राइवेट कंपनियां डर गई, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी को भी सरकार कर ले। लेकिन इंदिरा गांधी एक दूरदर्शी नेता थी, उसने उन्हीं चीजों का राष्ट्रीयकरण किया जिससे जनता का सीधा फायदा था, जनता को सीधे लाभ हो रहा था, जन कल्याण के कार्य हो रहे थे। इसलिए समाजवादी शब्द को संविधान में जोड़ा गया, ना कि ऐसे जोड़े चल भाई जोड़े समाजवादी शब्द, ऐसा नहीं होता है। बिना कारण के कोई कार्य, कार्य नहीं होता है। जानते होंगे फिजिक्स, कार्य कारण सिद्धांत, बिना कारण के कार्य की उत्पत्ति होती ही नहीं है। कारण है तभी कार्य होता है, मिट्टी है तभी घड़ा बनेगा, अगर मिट्टी नहीं होगी तो क्या घड़ा बनेगा? और घड़ा बनाने का जो विचार होगा वो किसी न किसी दिमाग में तो आया होगा, नहीं कोई ना कोई कारण होगा। चलिए खैर, तो समाजवादी तो इसलिए जोड़ा गया, ठीक। अच्छा, अब जो आपका वो है क्या नाम, पंथ निरपेक्ष। देखो समाजवादी का एक चीज और देख लीजिए, समाजवाद का मतलब होता है, समाजवादी का मतलब होता है जो उत्पादन के साधन हैं, जो उत्पादन के साधन, जो संसाधन है, उस पर सार्वजनिक स्वामित्व रहेगा। कितना उत्पादन होना है, क्या उत्पादन होना है, ये सब समाजवाद के लक्षण होते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे तक हम समाजवादी अर्थव्यवस्था ही रहे। ये अर्थव्यवस्था की बात बता रहा हूं ना कि राजनीति की बात। राजनीति में समाजवाद अलग से आता है और अर्थव्यवस्था में समाजवाद अलग तरीके का होता है। राजनीति में समाजवाद का मतलब है राष्ट्रीयकरण करना, संसाधनों को अपने पास लेना, किसी के पास विशेष अधिकार ना होना। जितना पहले होते थे अके राय बहादुर, नाइटहुड, कुछ विशेष अधिकार वाले व्यक्ति होते थे, ऐसा नहीं, अब सब बराबर हैं। तो राजनीति में समाजवाद का मतलब यह है, अर्थव्यवस्था में समाजवाद का मतलब अर्थव्यवस्था में पढ़ेंगे, ठीक। अब देखिए, अब है इसमें पंथ निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष, ध्यान रखना बच्चों, पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष ये दो चीजें होती हैं, दोनों एक है कि अलग-अलग हैं? दोनों अलग-अलग हैं। पंथ निरपेक्ष और धर्म निरपेक्ष का अर्थ समझते हैं, फिर क्यों जोड़ेगा ये देखते हैं। धर्म निरपेक्ष का अर्थ होता है धर्म से अलग होना। निरपेक्ष का मतलब क्या है? अलग होना, धर्म से अलग, यानी किसी भी धर्म को संरक्षण ना देना, संरक्षण ना देना ही धर्मनिरपेक्ष है। पंथ निरपेक्ष का अर्थ भी यही होता है कि किसी भी पंथ को, किसी भी रिलीजन को संरक्षण ना देना, संरक्षण ना देना, अर्थात राज्य का कोई राजकीय धर्म नहीं होगा, राज्य किसी धर्म के अनुसार कार्य नहीं करेगा। राज्य यानी राष्ट्र की बात चल रही है, राज्य यानी राष्ट्र की बात है, किसी भी धर्म के बढ़ावे के लिए कार्य नहीं करेगा, बल्कि सर्वधर्म समभाव, सर्वधर्म समभाव की नीति के तहत कार्य करेगा, ठीक ना। जैसे पाकिस्तान है, वो इस्लामिक राष्ट्र है, ठीक ना, बांग्लादेश है इस्लामिक राष्ट्र है, सऊदी अरब इस्लामिक राष्ट्र, श्रीलंका बौद्धिस्ट राष्ट्र, वो बौद्ध धर्म को मानने वाला है। अगर पाकिस्तान में कोई कानून बनता है, जैसे जीएसटी कानून है या कोई अन्य कानून बनता है, समाज सुधार के लिए कोई कानून बनता है या कोई अर्थव्यवस्था के लिए कोई कानून बनता है, तो पाकिस्तानी सरकार यह देखेगी कि क्या शरीयत, कुरान और हदीस में ऐसे कानून बनाने की अनुमति है या नहीं है, या इस विषय के बारे में शरीयत में, हदीस में क्या कहा गया है, क्या चीजें बताई गई हैं उसके बारे में। अगर इन चीजों के बारे में होता है तो ही पाकिस्तानी सरकार कानून बनाएगी। इसी तरीके से बांग्लादेश देखता है कि जो कानून बना रहा है भाषा के लिए बना रहा या बाहर से जो लोग आ रहे हैं उनके लिए बना रहा है, तो वो ये देखता है कि शरीयत, कुरान, हदीस में इसके अनुसार क्या कहा गया है, तो वो उससे उसकी तुलना करके तब कानून बनाता है और अपने इस्लाम धर्म को बढ़ाने का प्रयास करता है। ठीक ऐसी श्रीलंका है, वो बौद्ध धर्म की चीजों को देखता है। लेकिन भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है, और दुनिया का पहला पंथ निरपेक्ष राष्ट्र जो है बच्चों वो है कौन सा? पहला पंथ निरपेक्ष राष्ट्र दुनिया का है वो है आपका यूएसए। कौन सा? यूएसए। यूएसए विश्व का पहला पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। ठीक, अच्छा, अब धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष में अंतर क्या है? हमारी संस्कृति में, भारतीय संस्कृति में, हमारी अपनी संस्कृति में, हमारी हिंदुस्तानी संस्कृति में धर्म शब्द का अर्थ किससे लेते हैं पता आपको? धर्म किसको बोलते हैं? धर्म का मतलब होता है कर्तव्य पालन, कर्तव्य पालन से, ठीक ना, कर्तव्य पालन से। ना, आपने किसी गरीब की मदद करी, किसी ऐसा ही व्यक्ति को खाना खिलाया, किसी कोई वृद्ध था या कोई मानसिक रूप से विक्षिप्त व्यक्ति था, आपने उसकी हेल्प करी, तो आप क्या कहोगे घर जाके? आज मैंने बड़ा धर्म का काम किया, आज मैंने इंसानियत का काम किया, आज मैंने मानवता का काम किया, आज मैंने अपने धर्म का पालन किया। तो यहां धर्म का मतलब होता है मानव के द्वारा किए जाने वाले नैतिक कर्तव्य से। हमारी संस्कृति में धर्म का मतलब यह है, हमारी संस्कृति में धर्म का मतलब वो धर्म नहीं है जिसमें ईश्वर होता है, जिसमें एक पुस्तक होती है, जिसमें हम पूजा पाठ करते हैं। हमारी संस्कृति में धर्म का मतलब होता है कर्तव्य पालन से, अपनी नैतिकता से। हमारे यहां जो पंथ है उसका मतलब होता है ईश्वरवादी धर्म से, जैसे हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, इस्लाम धर्म, सिख धर्म, ईसाई, पारसी, उसका मतलब हमारा पंथ है और हमारे धर्म का मतलब हमारी संस्कृति से लिया गया है। तो इसलिए अगर हम धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र, हम धर्मनिरपेक्ष बोलते हैं संविधान में, तो उसका मतलब ये होता कि राज्य अपने कर्तव्य पालन से विमुख हो रहा है, राज्य अपना कर्तव्य पालन करना नहीं चाहता है।
इसलिए धर्मनिरपेक्ष शब्द नहीं जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया? पंथ निरपेक्ष। पर अधिकतर राजनीतिज्ञ क्या बोलते हैं? धर्मनिरपेक्ष हैं हम, हम धर्मनिरपेक्ष बना के रहेंगे, हम धर्मनिरपेक्ष कर रहे हैं। तुम्हें पता ही नहीं धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष में अंतर क्या होता है। पूछ लीजिए आप किसी सांसद से जाके, किसी एमपी से जाके, आप बताइए जी पंथ निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष में क्या अंतर है, क्यों नहीं धर्मनिरपेक्ष शामिल किया गया, ठीक ना। ऐसा तो धर्मनिरपेक्ष सामान्य बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पंथ निरपेक्ष संविधान में शामिल किया गया है, क्योंकि हमारा धर्म का मतलब कर्तव्य पालन से, नैतिकता से है। आप खुद देख लीजिए जीवन में, मतलब कि धर्म का काम कर रहा हो, अच्छा काम करो, बड़े धर्म का काम कर रहे हो, तो यहाँ धर्म का मतलब हिंदू धर्म से नहीं है, या इस्लाम धर्म से नहीं है, यहाँ धर्म का मतलब है नैतिकता से, कर्तव्य पालन से। इसलिए अगर हम संविधान में धर्मनिरपेक्ष रखते तो क्या मतलब होता कि राज्य अपने नैतिक कार्यों से अलग हो रहा है, विमुख हो रहा है। हमने क्या रखा? पंथ निरपेक्ष। और इस पंथ निरपेक्ष में सारे पंथ आ गए, हिंदू भी आ गया, सिख भी आ गया, मुस्लिम भी आ गया, पारसी, बौद्ध जितने भी हैं वो सब आ गए। यानी हमारा भारत, हमारा राज्य, हमारा राष्ट्र किसी धर्म एक विशेष को बढ़ावा देना काम नहीं करेगा। ठीक है बच्चों, तो ये है। अब शामिल क्यों किया गया? शामिल इसलिए किया गया 1975-76 तक आते आते कांग्रेस पर और इंदिरा गांधी पर, इंदिरा गांधी जिन्होंने पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का नारा दिया था, और इंदिरा गांधी के खिलाफ बहुत बड़ी एक क्रांति भारत में चल रही थी, जिसका नाम था संपूर्ण क्रांति, जो जयप्रकाश नारायण ने चलाया हुआ था कि कांग्रेस मुक्त भारत करो, कांग्रेस भगाओ भारत से, है ना। अभी विपक्ष चला रहा मोदी मुक्त भारत, ऐसी उसमें था कांग्रेस मुक्त भारत, इंदिरा हटाओ, और इंदिरा बोलती थी, इंदिरा क्या बोलती थी? गरीबी हटाओ। वो बोलते हैं इंदिरा हटाओ, हम बोलते हैं गरीबी हटाओ। तो इसलिए जनता ने इंदिरा की बात मानी। उसी दौरान तुष्टिकरण की नीति के तहत इंदिरा गांधी पर किसी एक धर्म का संरक्षण करने का आरोप लगा था। तो उस बात को लेकर फिर क्या कहा, अखम पंथ निरपेक्ष है, हमने जोड़ दिया है प्रस्तावना में, हम किसी धर्म को संरक्षण नहीं देंगे। तो देखो कहने की बात अलग है, होने की बात अलग है। कल बताया था मैंने आपको कि हम संविधान पढ़ते बहुत आदर्श वाला है, होता बहुत प्रैक्टिकली दूसरी चीजें हैं। खैर, पंथ निरपेक्ष और धर्मनिरपेक्ष का अर्थ समझ गए होंगे। आगे देखते हैं। अखंडता क्या जोड़ा गया था? अखंडता जोड़ा गया था, एकता और अखंडता। एकता तो संविधान में पहले से ही था बच्चों, एकता क्या था? पहले से था, जोड़ा गया एकता के बाद और अखंडता, और अखंडता, और अखंडता। आप जानते हैं बयालीसवें संशोधन से ही भाग चार क में, अनुच्छेद इक्यावन क में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। क्या जोड़े गए? मौलिक कर्तव्य।
मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। अब जो मौलिक कर्तव्य जोड़े गए हैं बच्चों, वो मौलिक कर्तव्य क्यों जोड़े गए, उसके पीछे भी कारण था। यही कारण एक अखंडता का था। 1971 से लेकर 1975 तक इंदिरा गांधी के खिलाफ पूरे भारत में लगातार, पूरे भारत में लगातार एक विरोध का माहौल था। हालाँकि उस समय इंदिरा गांधी की लोकप्रियता अपने चरम पर थी, इसलिए तो विरोध था। जब कोई अपनी लोकप्रियता के चरम पर होता है, इसलिए विरोधी उसका विरोध करते हैं। तो इंदिरा गांधी की लोकप्रियता उस समय अपने चरम पर थी। बांग्लादेश अलग बना दिया था, चौदह बैंक को राष्ट्रीयकरण कर दिया था, और बहुत सारे काम की योजनाएँ चलाई, गरीबी हटाओ का नारा दिया, गरीबी उन्मूलन यानी का नारा दिया। तो एक बहुत लोकप्रियता थी इंदिरा गांधी की। तो 1975 के तक आते आते, है ना, इंदिरा गांधी के खिलाफ जो माहौल बना, उस माहौल में इंदिरा गांधी के खिलाफ एक निर्णय आया इलाहाबाद हाईकोर्ट से कि आप द्वारा चुन, आपका जो चुनाव था वो अवैध था, आपको इस्तीफा देना पड़ेगा। इसी निर्णय को भी सुप्रीम कोर्ट ने दोहरा दिया। इंदिरा गांधी का इस्तीफा देने की बात आ गई। संपूर्ण क्रांति चल रही थी जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में, सारे बड़े बड़े नेता उसमें शामिल थे। पूरे भारत में एक तरह का गृह युद्ध जैसी स्थिति हो रही थी पूरे भारत में। वो इंदिरा गांधी के खिलाफ थी कि इंदिरा गांधी इस्तीफा देते सब शांत हो जाएगा, पर इंदिरा गांधी इस्तीफा देने वाली नहीं थी। इंदिरा गांधी ने जून 1975 में फखरुद्दीन अली अहमद के माध्यम से राष्ट्रीय आपात आंतरिक अशांति के आधार पर घोषित कर दिया। राष्ट्रीय आपात घोषित हो गया, लोगों के अधिकार खत्म हो गए। अनुच्छेद तीन के तहत जो है ना मौलिक अधिकार, वो निलंबित हो गए। सारे अधिकार निलंबित होते हैं, समाप्त नहीं होते, निलंबित हो गए। स्वतंत्र बोलने की स्वतंत्रता खत्म, सारी प्रेस, सारा मीडिया, टीवी सब सरकार के अंडर में आ गए, है ना। तो जब सारा प्रेस सरकार के अंडर में आ गया तो सरकार जो कहेगी वही छपेगा। तो पूरे देश में विपक्ष ने और जनता ने अपने अधिकारों की बात करी, है ना, और पूरे भारत में एक प्रकार से आंदोलन होने लगा। इंदिरा गांधी ने सभी नेता को उठाया और जेल में बंद कर दिया। मुलायम सिंह यादव, मायावती, लालू प्रसाद यादव, ये उसी समय के पैदा हुए नेता हैं। ये उसमें युवा नेता थे जो उसमें लड़े जनता के लिए। तो उसमें अखंडता, एकता तो बात थी, अखंडता भी बनाए रखना चाहिए। अखंडता मतलब कि एक तो, तो आप रहोगे रहोगे, लेकिन देश की अखंडता भी बनाए रखोगे। इंदिरा गांधी ने कहा अब पूरा भारत, ये विपक्ष पूरे भारत को तोड़ने का प्रयास कर रहा है, तो हमें अखंड रहना है। हमें क्या रहना है? अखंड रहना है। अखंडता, एकता तो है पर अखंडता नहीं इस प्रस्तावना में, इसलिए जोड़ा गया अखंडता जोड़ा गया कि हम टूटने नहीं देंगे देश को, विपक्ष कितना ही कह ले, ठीक ना, हम ये नहीं होने देंगे। तो इंदिरा गांधी ने अखंडता को जोड़कर प्रस्तावना में जोड़ दिया कि अखंडता जोड़ दिया गया, ठीक। और उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रस्तावना संविधान का अंग बन ही गया था, कोई समस्या थी ही नहीं।
जब अंग बन गए तो अन्य प्रावधान जैसे हैं भाग तीन, भाग चार, भाग पांच के, वही महत्व प्रस्तावना का हो गया। ये बातें थी, तो इसलिए अखंडता जोड़ा गया। मौलिक कर्तव्य इसलिए जोड़े गए। इंदिरा गांधी ने कहा कि सब लोग अधिकारों की बात तो कर रहे, अब हमारे अधिकार निलंबित कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया, अधिकार के साथ कुछ कर्तव्य भी तो हैं आपके। अब जी हाँ, तो स्वर्ण सिंह की अध्यक्षता में समिति बनाई और सरदार स्वर्ण सिंह ने आठ मौलिक अधिकारों की बात करी थी, बाकी दो फिर इंदिरा गांधी कहने पर शामिल किए गए थे। तो कहा कि जब अधिकारों की तो बात करते हो कि अधिकार हमारे छीन लिए, ये कर दिया, वो कर दिया, मौलिक कर्तव्य भी तो है। सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करो, जो संविधान के आदर्श हैं, राष्ट्रीय आंदोलन के आदर्श हैं, उनका पालन करो, वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाओ, ये सब बातें शामिल करी गई। तो मौलिक कर्तव्य भी ध्यान रखना, उन्नीस सौ पचहत्तर तक की जो परिस्थितियां थी, ये तीनों सब उसी की ही देन थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। जब आप सैंतालीस से लेकर दो हज़ार बीस तक का इतिहास पढ़ेगा तब आपको पता चलेगा। सबसे बड़ी समस्या पता है क्या हो रही है बच्चों, आप लोग नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी तक का इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र नहीं पढ़ते। ये पढ़िए, यही सारी स्टैटिक जीके है। बड़ा चलेगी सारी स्टैटिक जीके, पता नहीं क्या है स्टैटिक जीके, क्या है स्टैटिक जीके, कुछ नहीं है, हवा बना दिया एक बहुत सारे प्लेटफॉर्मों ने, स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके। अरे स्टैटिक जीके क्या होती है, ये सब इन्हीं से तो निकली है। आप ये पढ़ाइए, सारी घटना पढ़ा दीजिए। एक किताब आती है विपिन चंद्रा की, आजादी के बाद भारत, आजादी के बाद भारत किताब है विपिन चंद्रा की, इतनी मोटी किताब है, कुछ अब पतली भी आने लगी है। तो आजादी के बाद भारत में जैसी योजनाएं चली, जो कार्य हुए, जो राजनीतिक स्थिति बनी, उस सबको उस बुक से पढ़िए। बुक पढ़ना मत छोड़िए बच्चों, अगर आपने बुक पढ़ना छोड़ दिया ना तो कोई समस्या आपकी हल नहीं कर सकता दुनिया में, ठीक है। चलिए, ये तो हो गया आपकी अखंडता, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष जो शब्द जोड़े गए थे। अब देखते हैं और क्या शब्द है इसमें। देखिए, पंथ निरपेक्ष हो गया, समाजवादी हो गया, पंथ निरपेक्ष हो गया। लोकतांत्रिक, कौन सा लोकतांत्रिक शब्द? लोकतांत्रिक क्या होता है, किसे कहते हैं लोकतांत्रिक? लोकतांत्रिक और गणराज्य। अब ये दो शब्द देखते हैं हम लोग, क्या देखें, लोकतांत्रिक और गणराज्य। लोकतंत्र देखिए आप, लोकतंत्र, इसमें दो शब्द हैं, एक लोक और एक तंत्र। तंत्र से पहले लोक आया है, और लोक मतलब पब्लिक, जनता, यानी जनता का तंत्र, जनता का तंत्र, जनता का सिस्टम, जनता की शासन प्रणाली, लोकतंत्र बोलते हैं। लोकतंत्र वर्तमान में सबसे लोकप्रिय शासन प्रणाली है। लोकतंत्र की बात करने वाला दुनिया में पहला व्यक्ति सुकरात था। कौन था? सुकरात, जानते होंगे आप।
अरस्तु के गुरु थे सुकरात, अब प्लेटो गुरु थे, प्लेटो के गुरु थे सुकरात। सुकरात का शिष्य प्लेटो और प्लेटो के शिष्य अरस्तु और अरस्तु का शिष्य सिकंदर। याद है, दोबारा सुन लीजिए। सुकरात शिष्य थे सोफिस्टों के, किसके? सोफिस्टों के, सोफिस्टो। अब बहुत सारे लोगों को सोफिस्टो नहीं पता होगा क्या है, सोफिस्ट किसको बोलते हैं। यूनानी के दार्शनिकों को सोफिस्ट कहते थे, ठीक है ना। अब उनके शिष्य कौन थे? सुकरात। सुकरात के शिष्य थे प्लेटो और प्लेटो के शिष्य थे अरस्तु और अरस्तु के शिष्य थे सिकंदर महान। महान मत बोलिए, सिकंदर ही बोलिए बस, सिकंदर। सुकरात ने सबसे पहला व्यक्ति है जिसने यूनान के अंदर लोग, आज के लोकतंत्र की तो बात नहीं करी थी, पर ऐसा उन्होंने शब्द इस्तेमाल किया था, अब जो राजा है, क्योंकि उसमें ये कोई सोच भी नहीं सकता था, अब राजा के अलावा और भी कोई सत्ताधारी हो सकता है, जनता की बात तो बहुत दूर है। सुकरात ने तो सबसे पहले कहा था कि जनता के बीच भी सत्ता होनी चाहिए, यानी जनता को भी सत्ता में शामिल होना चाहिए। तो इस बात को लेकर राजा को ठन गई, अकरा कैसे, हम भूपति हैं, हम पृथ्वी के भी पति हैं। और तब तक यह अवधारणा थी कि पृथ्वी हमारे सौरमंडल के बीच में है, सौरमंडल के ब्रह्मांड के बीच में कहा था उसमें पृथ्वी को, और सारी चीजें पृथ्वी का चक्कर लगा रही है। और उस पृथ्वी का पति कौन? राजा। अब राजा की सत्ता पर आंच आई किसी एक व्यक्ति विचार से, तो क्या राजा उसको छोड़ेगा? नहीं छोड़ेगा। तो राजा ने सुकरात की हत्या करवा दी, जहर देकर उसकी हत्या करवा दी। तो ये व्यक्ति पहला व्यक्ति था। उसके बाद फिर तमाम लोग जिन्होंने बातें करते रहे लोकतंत्र की। फिर उसके बाद जो आधुनिक काल में हम देखते हैं तो रूसो, फ्रांस का था रूसो। तो रूसो ने सबसे पहले किताब लिखी सामाजिक संविदा, सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सामाजिक संविदा में उसने कहा कि जनता एक संविदा के तहत, एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत अपने सत्ता में जानी चाहिए। यानी जनता एक कॉन्ट्रैक्ट करे राजा से या जो भी सत्ताधारी हो उससे करे, और वो कॉन्ट्रैक्ट ये हो कि भाई राज जो भी सत्ताधारी है वो जनता के लिए काम करेगा, वो जनता के हित में काम करेगा। तो रूसो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने ये बात कही थी, पर उनको मारा नहीं गया। रूसो, कांट, वाल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू, इन ये कहते हैं कि क्या ये फ्रांस की क्रांति के जनक है? नहीं, ये जनक नहीं है, क्योंकि इन्होंने कभी भी क्रांति करने की बात नहीं कही, पर इनके विचारों में क्रांति के तत्व निहित थे। तो फ्रांस की क्रांति के लिए प्रत्यक्ष रूप से जिम्मेदार भले ना हो, पर इनके विचार जो थे वो बहुत शक्तिशाली और बहुत दूरगामी विचार थे। तो रूसो एक बात करने वाले, और वर्तमान में तो लोकतंत्र आप जानते ही हैं, जनता का तंत्र, जनता के लिए और जनता के द्वारा।
यानी लोकतंत्र में सुप्रीम कोर्ट ने यह व्याख्या करी, मैंने को बताया भी है कि संविधान वही है जो लोक, जो सुप्रीम कोर्ट कहे। सुप्रीम कोर्ट को ही संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तंत्र बाद में है, तंत्र क्या है? बाद में, और लोक क्या है? पहले है। लोक पहले और तंत्र क्या है? बाद में। तो अगर कोई मामला उठता है, सिस्टम और जनता के बीच में कोई विवाद होता है, तो लोकतंत्र है, तंत्र लोक नहीं है। तंत्र लोक, अगर तंत्र लोक होता तो सिस्टम पहले और लोक बाद में, लोक पहले, जनता पहले, तंत्र बाद में। ये सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या करी हुई है। तो लोकतंत्र होता है जनता का तंत्र, यानी जनता अपने ऊपर स्वयं राज करे, यानी जनता स्वयं सत्ता में रहे और अपने कल्याण के लिए कार्य करे। आप जानते हैं कार्ल मार्क्स और महात्मा गांधी को अराजकतावादी कहते हैं। क्वेश्चन आ चुका है, अराजकतावादी, अराजकतावादी, अराजकतावादी यहां पे वो नहीं जो आप सोच रहे हैं, अब दबंगई करने वाला, गुंडा बदमाशी करने वाला, लड़ाई झगड़े करने वाला, वो अराजकतावाद अलग है। अराजकतावाद का मतलब होता है कि जो एक राज्य विहीन तंत्र की बात करता है, यानी पुलिस विहीन राज्य की बात करता है एक प्रकार से। यानी महात्मा गांधी यह मानते थे एक व्यक्ति जन्मजात अच्छा होता है, परिस्थितियां उसको खराब बनाती हैं, तो हमें परिस्थितियां बदलनी चाहिए ना कि व्यक्ति बदलना चाहिए, इसलिए हमें पुलिस की कोई आवश्यकता नहीं है। तो एक तो महात्मा गांधी पुलिस विहीन राज्य की बात करते थे, एक राज्य में पुलिस नहीं होनी चाहिए। कार्ल मार्क्स भी यही कहते थे कि व्यक्ति स्वभाव से अच्छा होता है, लेकिन जो पूंजीवाद है, जो संपत्ति का जो केंद्रीकरण हो रहा है कुछ लोगों के पक्ष में, वही सब इसके लिए जिम्मेदार है, इसलिए वो सब सिस्टम नहीं होना चाहिए। यानी जनता स्वयं राज करे, उसके लिए ना तो पुलिस की आवश्यकता है ना किसी राज्य की आवश्यकता है। यानी राज्य विहीन तंत्र की बात है, राज्य विहीन तंत्र को बच्चों, जनता और राज्य के बीच क्या संबंध होंगे, इस बात पर राजनीति विज्ञान में भरी पड़ी है किताबें, ठीक है ना। तो वहां तो हम नहीं जाएंगे कि जनता और राज्य के बीच किस तरह संबंध होते हैं। बाकी महात्मा गांधी और कार्ल मार्क्स दोनों राज्य विहीन तंत्र और पुलिस विहीन तंत्र की बात करते थे। तो क्या बोलते हैं उनको? अराजकतावादी बोलते हैं। अब जो जनता है, जब जनता सत्ता में रहेगी तो उसके दो तरीके, या तो प्रत्यक्ष शामिल हो जाए या फिर अपने प्रतिनिधि भेज दे। तो जो शामिल प्रत्यक्ष रूप से होती है तो उसे बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। जब अपने प्रतिनिधि भेजती है तो उसे बोलते हैं अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। वर्तमान में स्विट्जरलैंड और एक आध देश हो रहे हैं, उन्हें छोड़कर सभी देशों में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र ही है। कैसा है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र।
अप्रत्यक्ष लोकतंत्र ही है अधिकतर देशों में। उसे होता है प्रतिनिधित्मक लोकतंत्र, यानी जनता अपने प्रतिनिधि चुनेगी, वो प्रतिनिधि भी सत्ता में बैठेंगे और अपने अपने विभागों का काम करेंगे। तो जनता ही एक प्रकार से काम कर रही है, जनता ही एक प्रकार से कार्य कर रही है। जैसे मान लिया मैं किसी शादी में जाना, मुझे किसी शादी में जाना है और मैं जा नहीं पा रहा, मैंने अपने भाई को भेज दिया, ठीक ना, चिट्ठी मेरे नाम थी, तो मैंने कहा कि भाई ये मेरा भाई है और मेरा प्रतिनिधित्व यही करेगा। तो जो जिस शादी में जाएगा वो यही तो माने कि हाँ भाई मैं भी आया था, है ना। क्या मानेंगे कि भाई हाँ भाई सर भी आए थे हमारी शादी में, भले मैंने कौन भेजा, अपना भाई भेजा। तो ये क्या है कि हमने अपने प्रतिनिधि भेज दिए सत्ता में, वो हमारे पर फिर राज करेंगे, हमने उनको अधिकार दिया हुआ है। तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र या प्रतिनिधित्मक लोकतंत्र बोलते हैं। स्विट्जरलैंड में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, प्रत्यक्ष, ऐसा नहीं है। देखो प्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब यह है स्विट्जरलैंड में कि वहां पर भी प्रतिनिधि होते हैं, वो प्रतिनिधि सरकार बनती है। का राष्ट्रपति कार्यकाल शायद दो वर्ष का होता है, तो वो दो वर्ष तक जो ना जो काम करेगा राष्ट्रपति, वो जो काम करेगा, राष्ट्रपति जो काम करता है, जो अगर कानून बनाना है तो वो कानून पहले जनता के बीच में जनमत संग्रह के लिए आएगा कि क्या हम तीन तलाक का कानून बनाएं या हम समान नागरिक संहिता वाला कानून बनाएं, तो जनता की राय क्या होगी। अगर जनता की राय हाँ में ज्यादा है, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा हाँ है, तो नागरिक संहिता कानून बनेगा, सिविल कोड बनेगा। अगर उसके पक्ष में उनचास परसेंट लोग भी रह गए तो कानून नहीं बनेगा। नहीं, जनता खुद करती है। और अगर किसी कानून को समाप्त करवाना हो तो जनता इसकी पहल करती है, जनता पहल करती है, जनमत संग्रह होता है। अगर आधे से अधिक जनता कहती है कि भाई ये कानून समाप्त होना चाहिए, तो सरकार को वो कानून समाप्त करना पड़ता है। तो वही तो जनता की बात हुई। तो कैसे लोकतंत्र हुआ? प्रत्यक्ष, और ये अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। ठीक, हमारे कैसा है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। और दुनिया का पहला लोकतंत्र जो है वो यूएसए है। सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत है, बड़ा है, पहला नहीं है। पहला कौन सा है? अमेरिका, यूएसए। परिपक्व लोकतंत्र, मैच्योर लोकतंत्र भी अमेरिका का ही है, हमारा नहीं ही है। लोकतंत्र आप समझिए जनता का शासन है, और वो वास्तव में मैच्योर लोकतंत्र है अमेरिका जो है। मैच्योर मैं इसलिए कह रहा हूं, परिपक्व इसलिए कह रहा हूं, अब जैसे राष्ट्रपति का चुनाव होने वाला हमारे यहां, जो पंद्रहवें राष्ट्रपति का चुनाव भी होने वाला है, आपको अखबार के माध्यम से पता चलेगा या टीवी के माध्यम से पता चलेगा चैनल से कि हाँ आपके अखबार एबीसी होंगे, आप आपके जो राष्ट्रपति हैं वो ये होंगे। फिर सर्च करो गूगल पर, अच्छा ये कौन है भाई, रामनाथ कोविंद, कोई जानता नहीं था पहले। तो ऐसा क्या आपका कोई रोल है चुनने में? नहीं, अमेरिका में ऐसा नहीं है। सबसे पहले वहां पर राजनीतिक दल अपने उम्मीदवारों को जनता से चुनवाती है कि जो बाइडेन, हिलेरी, क्या नाम आपका, कमला हैरिस या दो दो नीचे और जो भी पार्टी में चुनाव लड़ना चाहता है अमेरिका में, राष्ट्रपति का, पहले उस पार्टी के अंदर वोटिंग होगा, उस पार्टी जितने मेंबर हैं अमेरिका में वो सारे वोट देंगे। अक नहीं भाई, इन पांचों में जो पांच नेता हैं, इन पांचों में जो है ये सबसे ठीक है, जो बाइडेन ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर कमला हैरिस है, तीसरे नंबर पर ये है। तो पहले दल जनता के माध्यम से अपना उम्मीदवार चुनते हैं, तो जनता की भूमिका है, तब वहां चुनाव होते हैं। हमारे यहां जनता की भूमिका कुछ नहीं है, सरकार सुनती भी नहीं जनता की, कोई सुन रहा है, कोई सुनवाई कहीं किसी प्रकार की नहीं होती है। जहां सब कुछ गोपनीयता, लोकतंत्र में कैसी गोपनीयता भाई? पेपर हुआ तुरंत रिजल्ट क्यों नहीं देते हो? दो दिन के अंदर, छह महीने बाद रिजल्ट आ रहा है, क्यों आ रहा है रिजल्ट छह महीने बाद भाई? किसी को पता ही नहीं मेरे नंबर कितने हैं, उसके नंबर कितने हैं, क्या चल रहा है ये सब चीजें खुली होनी चाहिए लोकतंत्र में। खुला होगा तभी तो सब कुछ पता चलेगा। खैर सिस्टम में बहुत सारी बातें खुल भी नहीं सकती हैं, लेकिन जो बातें खुल सकती हैं वो खोलनी चाहिए। क्या आरटीआई लगने के बाद बहुत सारी बातें खुली, कोई समस्या आई क्या? नहीं आई, ठीक ना। तो इसी तरह का होना चाहिए। तो एक लोकतंत्र, ठीक। अब देखो गणराज्य, गणराज्य आसान है। गणराज्य किसको बोलते हैं? जिस देश का मुखिया, जिस देश का अध्यक्ष अनुवांशिक ना हो, वंशानुगत ना हो, अनुवांशिक या वंशानुगत ना हो, उसे क्या बोलेंगे बच्चों? उसे बोलेंगे गणराज्य। उसे क्या बोलेंगे? गणराज्य बोलेंगे या गणतंत्र बोलेंगे, एक ही बात है। गणराज्य कह लो या गणतंत्र कह लो, गणराज्य या गणतंत्र। यानी जिस देश का राष्ट्र अध्यक्ष, जिस देश का मुखिया जनता द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष चुना जाए, ठीक ना, उसे बोलेंगे गणराज्य। जैसे हमारे यहां भारत में सत्ता के दो केंद्र हैं, हेड ऑफ द गवर्नमेंट प्रधानमंत्री होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट कौन होता है? पीएम होता है। और हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है? हेड ऑफ द स्टेट होता है राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट होता है। याद रखिए क्वेश्चन आ चुका है। हेड ऑफ द गवर्नमेंट प्रधानमंत्री, head of the state, head of the state prime, वो आपका प्रेसिडेंट, ठीक ना, राष्ट्रपति होता है। तो जिस देश का हेड ऑफ द स्टेट, राज्य का मुखिया, राष्ट्र का अध्यक्ष अनुवांशिक ना हो, एक के बाद यानी आज पुत्र फिर उसका पुत्र फिर उसका पुत्र फिर उसका पुत्र, बाप बेटा फिर पुत्र, ऐसे ना हो, कैसा हो, जनता द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष चुना गया हो, उसे बोलते हैं गणतंत्र। हमारा राष्ट्रपति का पद भले ही ब्रिटेन के सम्राट से प्रभावित है, उसकी औपचारिक स्थिति के लिए हमारे राष्ट्रपति का पद औपचारिक रूप से प्रभावित है किससे? ब्रिटेन के सम्राट से। लेकिन वो अनुवांशिक तो नहीं है ना कि इंग्लैंड राजतंत्र है और हम लोग गणतंत्र हैं। एक बार एक 2009 की बात है, पब्लिक एड में हम लोग यूपीएससी का मेंस दे रहे थे, यूपीएससी का 2009 में पब्लिक एड मेरा सब्जेक्ट था लोक प्रशासन, उसमें क्वेश्चन आया था। देखिए कैसा क्वेश्चन है सोचिए आप, और पहला क्वेश्चन यही, पढ़ने के बाद स्थिति खराब होगी, क्या था देखिए, हमारी यमुना में हमारी यमुना, यमुना मतलब नदी, हमारी यमुना का प्रवाह, का प्रवाह, हमारी यमुना का प्रवाह टेम्स, टेम्स की अपेक्षा पोटोमैक, पोटोमैक से अधिक प्रभावित है। कुछ इस तरह का था। हमारी यमुना का प्रवाह टेम्स की अपेक्षा पोटोमैक से अधिक प्रभावित है। अब ये भूगोल का लगा या पब्लिक ऐड है कि भूगोल दे रखा, यमुना नदी, पोटोमैक नदी जो वाशिंगटन बसा हुआ है, टेम्स जो लंदन बसा हुआ है। जब दिमाग लगा तब पता चला कि नहीं, ये राष्ट्रपति ब्रिटेन के सम्राट, इंग्लैंड के सम्राट और अमेरिकी राष्ट्रपति से हमारे राष्ट्रपति की तुलना करवा रहे हैं कि हमारा राष्ट्रपति का जो पद है वो पोटोमैक यानी वाशिंगटन डीसी इस नदी किनारे बसा हुआ है, दिल्ली इसके किनारे बसा हुआ है और लंदन टेम्स के किनारे बसा हुआ है। कि जो पोटोमैक नदी है, ये पोटोमैक जो नदी है इसका प्रवाह हमारी यमुना के प्रवाह को ज्यादा प्रभावित करता है। यानी हमारा जो राष्ट्रपति का पद है वो जो अमेरिकी राष्ट्रपति है उससे अधिक प्रभावित है। इससे प्रभावित क्या है? कम है। टेम्स यानी ब्रिटेन सम्राट का जो पद है वो एक प्रकार का औपचारिक पद है, वैसे ही पद हमने राष्ट्रपति के लिए रखा है। हमारा राष्ट्रपति पद भी क्या औपचारिक है, पर बहुत सारे काम राष्ट्रपति के उसी प्रकार से हैं जैसे कि अमेरिका में राष्ट्रपति के हैं, ठीक ना। बहुत सारी चीजें हैं, जब राष्ट्रपति पढ़ेंगे तब हम इसको, इस क्वेश्चन को पूरे डिटेल में के साथ आपको मैं बताऊंगा। ठीक, अभी फिलहाल देखते हैं head of the government state कौन है, राष्ट्रपति है, तो गणतंत्र है। इस समय हमारा एकमात्र पड़ोसी देश भूटान राजतंत्र है। भूटान कैसा है? राजतंत्र, यानी वहां राजा है और राजा के बाद लोकतंत्र है। लोकतंत्र शासन प्रणाली है। लोकतंत्र क्या है? शासन प्रणाली। और ऊपर का जो मैंने बताया गणतंत्र राजतंत्र, ये हेड ऑफ द स्टेट की प्रकृति है, ये राज्य की प्रकृति है कि हमारा राज्य कैसा है, गणराज्य है कि राजतंत्र है, ये स्थिति है। लोकतंत्र शासन पद्धति, शासन की प्रणाली है कि जनता के ऊपर कैसा शासन होगा। राजतंत्र और गणतंत्र हेड ऑफ द स्टेट की प्रकृति है, हेड ऑफ द स्टेट किस प्रकार का है। अगर हेड ऑफ द स्टेट अनुवांशिक है तो राजतंत्र है, जनता द्वारा चुना जाता है प्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष तो गणतंत्र है। चीन गणतंत्र है, नो डाउट, वहां चुनाव होता है राष्ट्रपति का, लेकिन वहां लोकतंत्र नहीं है, क्योंकि वहां जो चुनाव होता है वो, वो, वो नहीं जो लोकतंत्र में होना चाहिए, तो वहां लोकतंत्र नहीं है, लेकिन वहां पर गणतंत्र है। पाकिस्तान में गणतंत्र है, हेड ऑफ द स्टेट वहां का राष्ट्रपति होता है, उसका भी चुनाव होता है। नेपाल में है, हेड ऑफ द स्टेट भी राष्ट्रपति होता है, चुनाव होता है, गणतंत्र है। पहले राजतंत्र था 2008 से पहले। श्रीलंका है, गणतंत्र है, राष्ट्रपति भी है, प्रधानमंत्री भी है। म्यांमार है, राष्ट्रपति भी है, ठीक ना, राजा नहीं है। थाईलैंड राजा है। जापान बताइए क्या है, गणतंत्र है या राजतंत्र है? बच्चों जापान राजतंत्र है।
वहां का राजा होता है, पर वहां के राजा को, ठीक है ना, हेड ऑफ द स्टेट राजा को माना जाता है, लेकिन वहां के राजा की कोई स्थिति भी राज्य के अंदर, देश के अंदर नहीं है। वो केवल एक सम्मान का पद चला रहे हैं। अभी कुछ समय पहले वहां के राजा को बदला गया था, ठीक है ना, इस तरह का बदला गया था, उसका जो राजा रहा उसका पुत्र राजा बना है, तो वहां पर भी राजतंत्र है, ठीक है ना। अमेरिका लोकतंत्र, ऑस्ट्रेलिया लोकतंत्र, फ्रांस गणतंत्र, और फ्रांस के गणतंत्र ही हमने ग्रहण किया है। जो फ्रांस में गणतंत्र प्रणाली है उसी गणतंत्र प्रणाली को हमने फ्रांस से ग्रहण किया है, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक। चलो ये भी हो गया। क्या बच गया? समस्त नागरिकों सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय। चलिए इसकी बात करते हैं, सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय। पहले सामाजिक न्याय, तीन प्रकार के न्याय हैं, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय। सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय हमने रूस की क्रांति से लिए हैं। स्वतंत्रता समानता और बंधुत्व हमने फ्रांस की क्रांति से लिए हैं। याद रखिए बातें, स्वतंत्रता समानता और बंधुत्व फ्रांस की क्रांति के नारे थे। सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय ये हमने रूस से ग्रहण किए हैं, ठीक। सामाजिक न्याय का मतलब होता है, सामाजिक न्याय का मतलब होता है कि समाज में कोई भी विशेषाधिकार वर्ग नहीं होगा, विशेषाधिकार वर्ग नहीं होगा, यानी किसी भी के प्रति किसी भी समाज में कोई विशेषाधिकार वर्ग नहीं होगा और किसी भी जो संसाधन है वो संसाधनों का संकेंद्रण नहीं होगा। संकेंद्रण यानी कुछ लोगों के हाथ में सारे संसाधन नहीं रहेंगे। जैसे आज है ना, आज समस्त संसाधन जो देश के संसाधन हैं वो और जो जनता है वो देखिए क्या अनुपात बताऊं आपको। आज भी देश के अंदर, पूरे विश्व के अंदर मान लीजिए आप, जितने भी संसाधन हैं वो केवल 20% लोगों के पास है और 80% लोगों के पास 20% संसाधन है। यानी संपूर्ण संसाधनों का 80% केवल 20% लोगों के पास है। मुकेश अंबानी, धीरूभाई अंबानी, अनिल अंबानी, हिंदुजा बंधु, रतन टाटा, ये सब क्या है? समस्त संपत्तियों का, समस्त संसाधनों का, अडानी वगैरह 80% इन्हीं लोगों के पास है। और जो बच गई 80% जनता, उसके जो बच गई यहां 80% जनता, उसके पास 20% संसाधन है। देखिए आप कितना अंतर है। भारत में दो भारत पैदा हो गए। एक भारत वो है जो गुड़गांव, नोएडा, चंडीगढ़, बेंगलोर, हैदराबाद, बंबई, ठीक ना, साउथ दिल्ली, नॉर्थ दिल्ली नहीं, साउथ दिल्ली में निवास करता है। और एक भारत वो है जो आज भी बिहार, झारखंड, बंगाल, उड़ीसा, बुंदेलखंड जैसे क्षेत्रों में रहता है। आज भी झोपड़े हैं, दो टाइम का भोजन मिल जाता है, अगले टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं है, सरकार फ्री बांट रही है। और इन देश जो मैंने बताया आपको, जो असली भारत जो इंडिया है ना, जैसे बेंगलोर है, चंडीगढ़ है, साउथ दिल्ली है, आपका जो बॉम्बे है, हैदराबाद है, ये इंडिया है वास्तव में। यहाँ पे पिज्जा लिया, आठ सौ रुपये का पिज्जा मंगाया, सही नहीं लगा, फेंक दिया। और वो जो झोपड़ी में बैठे व्यक्ति है उनके लिए आठ सौ रुपये लगता है कि जैसे उनको आठ लाख मिल गए हों। तो वास्तव में वो भारत है। और जो मैंने आपको बताया पिज्जा वाला है ना, या चिंटू कैंडी वाला, वो वास्तव में इंडिया है। तो ये जो गैप है, जो विषमताएं हैं, जो इसको बांटना है हमको, इसे समावेशी विकास कहते हैं। चल रहा है दो योजना 2011 की, दो ना ग्यारहवीं जो पंचवर्षीय योजना थी, तभी से लक्ष्य था समावेशी विकास, समावेशी विकास, पर समावेशी विकास आज तक हो नहीं पाया है। एक निचला तबका का व्यक्ति और एक जो ऊपर बैठा हुआ है, बहुत गैप है बच्चों उसमें, बहुत ज्यादा गैप है। जो विकसित देश है, जो संपन्न राष्ट्र है, उनमें इतना गैप नहीं है। गैप तो वहां पर भी है, पर वहां पर इतना गैप नहीं है। सरकार ने गैप को भरने का काम किया है। हमारे यहाँ सरकार ये गैप भरने का काम नहीं कर रही है, सरकार केवल खुदाई का काम कर रही है और खुदाई में जो शिवलिंग निकल, निकल रहे हैं उन शिवलिंगों का मंदिर बनवा रही है। तो जो गैप है ना, उस गैप में कोई काम नहीं, उस गैप का काम होना चाहिए। वो गैप कैसे भरे, ठीक है ना, ये काम नहीं हो रहा है। तो इंडिया और भारत के बीच का जो गैप है वो पूरा नहीं हो पा रहा है। तो सर क्या सामाजिक न्याय हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। सामाजिक न्याय नहीं हो सकता, क्योंकि संकेंद्रण हो रहा है संपत्ति का। विशेष अधिकार वर्ग अभी भी है समाज में, ऐसा नहीं है हमारे यहां नहीं दिखता है। जिन क्षेत्रों में सामाजिक सुधार आंदोलन चले, उन क्षेत्रों में सामाजिक सुधार चले हैं, वहां तो सामाजिक लगता है कि न्यायता है, लेकिन लिंग के आधार पर भेदभाव हो रहा है, क्या सामाजिक न्याय है? भ्रूण हत्याएं हो रही हैं, क्या सामाजिक न्याय है? महिलाओं का शोषण हो रहा है, क्या सामाजिक न्याय है? नहीं है। इस तरह की बात है। आज भी बलात्कार देखिए आप किस तरह की चीजें चल रही हैं, तो क्या सामाजिक न्याय है? तो सामाजिक न्याय का मतलब होता है समाज के स्तर पर, सामाजिक परंपराओं के स्तर पर, समाज में जो स्थिति है लोगों की उसके स्तर पर अच्छे प्रकार से कार्य किया जाए। सरकार सोचे चला रही है योजनाएं, प्रयास करे, वो प्रयास पर्याप्त नहीं है। तो विशेषाधिकार वर्ग के ना हो, संपत्ति का संकेंद्रण ना हो, लिंग के आधार पर, धर्म के आधार पर भेदभाव ना हो, वही हमारा क्या है, सामाजिक न्याय है। चलिए अब देखते हैं राजनीतिक न्याय। राजनीतिक न्याय की बात क्या होती है, किसे बोलते हैं राजनीतिक न्याय? राजनीतिक न्याय का मतलब होता है बच्चों ध्यान रखिएगा कि भारत में अनुच्छेद 326 के तहत, 326, 326 के तहत भारतीय नागरिकों को, भारतीय नागरिकों को मताधिकार दिया गया है। मताधिकार यानी मत का अधिकार दिया गया है, मताधिकार दिया, मत का अधिकार दिया गया किसके तहत? अनुच्छेद 326 के तहत। और ये मत कैसा है बच्चों जानते हैं आप? ये सार्वभौमिक, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। सार्वभौमिक मतलब यूनिवर्सल, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी राजनीतिक न्याय है। एक व्यक्ति एक वोट, यानी एक वोट जो दिया, एक रिक्शा वाला है और एक अंबानी साहब है, क्या इनमें कोई समानता है? एक रिक्शा वाले एक अंबानी जी में या अडानी जी में कोई समानता है? क्या समानता है? यही समानता है बस। जो वैल्यू इसके वोट की है वही वैल्यू इसके वोट की है। अंबानी का वोट गिरे और उसकी वैल्यू 10% बढ़ जाए, ऐसा नहीं है ना। रिक्शा वाले की भी वही वैल्यू है, इसकी भी वही वैल्यू है। ये भी किसी एक वोट से हरा सकता है, जिता सकता है, ये भी अपने वोट से हरा सकता है, जिता सकता है। तो ये राजनीतिक न्याय है, ये सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। भारत में किसी भी व्यक्ति को चुनाव लड़ने का अधिकार है, किसी भी लिंग का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, बस 18 वर्ष से अधिक उम्र का होना चाहिए, ठीक ना। और कुछ जैसे ग्राम पंचायतों के लिए 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो तो किसी धर्म जाति लिंग का हो, किन्नर ही क्यों ना हो, होता ना किन्नर, उनको भी अधिकार है चुनाव लड़ने का। तो ये राजनीतिक न्याय है। ये भारत में पहले नहीं था, आजादी से पहले। जानते होंगे आप 1909 के अधिनियम में, मार्ले मिंटो में वही व्यक्ति वोट दे सकता था जो वार्षिक रूप से पंद्रह हजार रुपए कमाता हो, जिसकी इनकम कितनी हो, पंद्रह हजार रुपए, या जो दस हजार रुपए लगान देता हो, या जिसके पास सर की उपाधि हो, नाइटहुड की उपाधि हो, वही व्यक्ति वोट दे सकता था। क्या राजनीतिक न्याय और सामाजिक न्याय था? नहीं था। अब क्या है राजनीतिक न्याय के लिए? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है, सबको वोट देने का बराबर का अधिकार है, सबको चुनाव लड़ने का बराबर का अधिकार है। यहां तक कि जेल के अंदर भी अगर आप अपराधी सिद्ध नहीं हुए हैं तो आपको अधिकार है लड़ने का चुनाव। यही राजनीतिक न्याय है। आर्थिक न्याय, कौन सा न्याय? आर्थिक न्याय। आर्थिक न्याय का मतलब है बच्चों कि देश के अंदर जो भी अवसर होंगे, जो भी अवसर होंगे, उन अवसरों पर, चाहे वो अवसर भौतिक संपदा के हों, नौकरी के हों, किसी चीज के भी अवसर हो, जहां भी अर्थ की बात आएगी, पैसे की बात आएगी, धन की बात आएगी, रोजगार की बात आएगी, वहां पर सबको बराबर का अधिकार मिलेगा। क्या मिलेगा? सबको बराबर अधिकार मिलेगा। यानी संसाधनों का समतामूलक वितरण करेंगे हम, संसाधनों को एक वर्ग के पक्ष में नहीं रखेंगे। ये आर्थिक न्याय है। जो आपका जैसे ना ना, जैसे कुएं पर जाना है, कुएं पर कुछ लोगों को जाने का अधिकार, सबको अधिकार नहीं था, तो सामाजिक न्याय हो गया।
मंदिरों पर सबके प्रवेश का अधिकार नहीं था, वो राजनीतिक न्याय होगा। संसाधनों का वितरण करना है, ये आर्थिक न्याय भी है और आपका सामाजिक न्याय भी है। तो संसाधनों का समतामूलक वितरण समाजवादी का था ना, मैंने बताया था आपको, तो ये आर्थिक न्याय उसी लिए रखा गया है कि सबको बराबर बराबर अवसर मिलना चाहिए। अगर कहीं दस वैकेंसी निकली है तो उस दस वैकेंसी में सबको बराबर अवसर मिलना चाहिए। लेकिन अनुच्छेद पंद्रह के तहत सकारात्मक विभेदीकरण की बात करी गई है, यह आर्थिक न्याय है, प्रस्तावना का हिस्सा है। अभी बताओ, ये कैसे है? आर्थिक न्याय है। किसका हिस्सा है ये? ये प्रस्तावना का हिस्सा है। इसलिए आर्थिक न्याय के आधार पर हम सुप्रीम कोर्ट में केस नहीं कर सकते, ठीक ना। मौलिक अधिकारों के आधार पर कर सकते हैं, पर हम इसके आधार पर केस नहीं कर सकते क्योंकि प्रस्तावना न्याय योग्य नहीं है बच्चों, ठीक ना। चलिए अब यही खत्म करते हैं प्रस्तावना को। बहुत हो गया प्रस्तावना के बारे में, बहुत सी चीजें मैंने आपको बता दी है। इसके बाद इसमें व्यक्ति गरिमा वो सब चीजें रह गई है, अवसर परिचय समानता, ठीक ना। अब इसमें आप जानते हैं कि तीन प्रकार के न्याय हैं, दो प्रकार की समानता है और पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं, जो कि मैंने इसमें लिख दी है। ठीक है बच्चों, आज क्लास बहुत लंबी हो गई है। अगली जो हमारी क्लास होगी वो भाग एक से स्टार्ट होगी। किससे? भाग एक से। भाग एक संघ राज्य क्षेत्र अनुच्छेद एक से लेकर चार तक की क्लास। उसी क्लास में मैं आपके लिए कुछ इन चीजों की चर्चा कर दूंगा। ठीक है बच्चों, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।